एक बार एक छोटे से गांव में एक व्यक्ति था जिसका नाम राजू था। राजू बचपन से ही सुनने की समस्या से जूझ रहा था। वह दूसरों की बातें सुन नहीं पाता था और इस कारण से उसे हमेशा अकेलापन महसूस होता था। परिवार और दोस्तों के साथ बातें करने में भी उसे दिक्कत होती थी और वह धीरे धीरे समाज से दूर होता जा रहा था। उसकी यह समस्या उसके आत्मविश्वास को कमजोर कर रही थी। राजू के माता पिता बहुत चिंतित थे और उन्होंने कई डॉक्टरों से सलाह ली, लेकिन कोई ठोस समाधान नहीं मिल पाया। एक दिन किसी ने उन्हें VR speech and hearing clinic के बारे में बताया। उन्होंने सोचा कि क्यों ना यहां भी एक बार प्रयास किया जाए। राजू को लेकर वे क्लिनिक पहुंचे। वहां के विशेषज्ञों ने पहले उसका पूरा परीक्षण किया और बताया कि उसे एक खास प्रकार की सुनने की मशीन की जरूरत है। इस मशीन की मदद से राजू न केवल सुन सकेगा, बल्कि धीरे धीरे बोलने में भी सुधार ला पाएगा। मशीन मिलने के बाद राजू ने उसे नियमित रूप से पहनना शुरू किया। कुछ ही हफ्तों में उसकी सुनने की क्षमता में सुधार आ गया और वह अपने परिवार और दोस्तों के साथ खुलकर बातें करने लगा। अब वह पहले से ज्यादा खुश रहने लगा था और उसकी जिंदगी में एक नई रोशनी आ गई थी। VR speech and hearing clinic ने न केवल राजू को सुनने की आजादी दी, बल्कि उसे समाज में फिर से आत्मविश्वास से जीने का हौसला भी दिया।